हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। दोस्तों पिछली वीडियो में हमने आप लोगों को एक बाबा जी के बारे में बताया था जिन्होंने खुद के शरीर छोड़ने की भविष्यवाणी करी थी। दरअसल दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको और डिटेल में बाबा जी के बारे में बताएंगे। पिछली वीडियो में बहुत सारे comment आ रहे थे कि बाबा जी के बारे में और बताइए, उनका नाम, एड्रेस, कुछ तो उनके बारे में बताइए। हमने पिछली वीडियो में क्यों नहीं बताया, इसके पीछे एक कारण, एक वजह रही थी, वो भी इस वीडियो में शेयर करेंगे, बाकी सब चीज़ें भी बताएंगे। सो हेलो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम खुशदीप और आप देख रहे हैं KSFACT चैनल। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। दरअसल दोस्तों पिछली वीडियो में हमने एड्रेस क्यों नहीं बताया, इसके पीछे एक कारण यह था कि आपको मैंने बताया था कि जिस गांव में बाबा ही रहते उसके आसपास के गांवों में कोरोना बहुत ज़्यादा फैला हुआ था, 40-40 लोग एक साथ पॉजिटिव आ रहे थे। इसके कारण हुआ क्या रखा था, जिस गांव में बाबा ही रहते थे ना, उस गांव की पंचायत ने वो गांव के आने वाले रास्तों पर नाका लगा रखा था, वो किसी भी बाहरी व्यक्ति को बिना किसी जरूरी काम के अंदर आने नहीं देते थे। और जब बाबा जी ने यह बात की भविष्यवाणी करी थी कि वो शरीर छोड़ेंगे, तो आसपास के गाँवों वाले जो उनमें श्रद्धा रखते थे वो वहाँ पर गाँव में आना चाहते थे, वहाँ पे आना जाना उनको शुरू हो गया। तो होता क्या था कि पंचायत के लोग उन्हें अंदर आने देते थे, उन्हें मना करते, तो इस कारण कोई भेदभाव, मनमुटाव भी हो जाता था, बहस भी हो जाती थी, जिसके कारण जिस व्यक्ति ने हमें गांव के ने ये सब जानकारी दी थी, उन्होंने बात से स्पष्ट रूप से हमें मना करा था कि कृपया आप कोई भी एड्रेस जानकारी अभी शेयर ना करें, क्योंकि होता क्या कि बाद में बहुत सारे लोग वहाँ पर आने के प्रयत्न करते हैं, फिर उन्हें रोक के मना करें, इस प्रकार से अच्छा नहीं लगता। तो यही कारण था कि दोस्तों हमने मना, हमने कोई भी एड्रेस बाबा जी का नहीं बताया था। और दोस्तों अब चलिए बात करते हैं बाबा जी के एड्रेस के बारे में। दरअसल राजस्थान में एक जिला है श्री गंगानगर, उसकी एक छोटी सी तहसील है पदमपुर, उसी के गांव में बाबा जी रहते थे दोस्तों। और दोस्तों ऐसा नहीं कि हम किसी भी बाबा जी ने कुछ बोला उसकी वीडियो उठा के डाल दी, या हम दरअसल बात यह कि हमारे पास रोज बहुत सारे मैसेज आते रहते हैं कि ये मैं बाबा हूँ, मैं भविष्यवाणी कर रहा हूँ, या मेरे गाँव के बाबा ने भविष्यवाणी करी, तो हम ऐसे कोई भी वीडियो उठा कर नहीं डाल देते हैं, हम सिर्फ कुछ चुनिंदा भविष्यवाणियाँ डालते हैं। दरअसल ये भविष्यवाणी हमने क्यों डाली बाबा की, क्योंकि ये सोर्स हमें वैलिड लगे, इनकी बातें हमें तर्क की कसौटी पर खरी उतरी, और ऐसी और भी बहुत सारी वजह रही इनकी वीडियो डालने के पीछे, जो हम वीडियो में आगे आप लोगों को बताएं। और दोस्तों आप लोगों को एक और जानकारी मैं दे दूं, जैसा कि बाबा जी ने भविष्यवाणी करी थी, उन्होंने आज सुबह लगभग छह बजे के आसपास अपना शरीर छोड़ दिया है और गांव वालों से मैंने बात करी तो उनका अंतिम संस्कार भी कर दिया गया। और आपको एक और हैरान करने वाली बात बताता हूँ, दरअसल बाबा जी का जन्मदिन होता है ग्यारह फरवरी को, तब उनके गाँव में उनका कोई कार्यक्रम भी आयोजित होता है। और हैरानी वाली बात यह है कि ग्यारह और बारह फरवरी को उस तहसील में हर साल बारिश आती है, सिर्फ उसी तहसील में नहीं, उसके आसपास की तहसीलों की बात करें वहाँ पर भी बारिश आती है। और पूरे श्री गंगानगर जिले में यहाँ तो बारिश आती है, पूरे बादल बने रहते हैं, मतलब बारिश आने के आसार बने रहते हैं। और ये हर साल होता है, बहुत सालों से ग्यारह और बारह फरवरी को बारिश आती है। आप लोग ये चेक भी कर सकते हैं, गूगल पर आपको मिल जाएगा। और आपको एक और बात बताता हूँ, आज एक जून जब बाबा जी ने शरीर छोड़ा तो पूरे श्री गंगानगर जिले में बहुत ही भारी बारिश हुई थी। आपको एक बात बताता हूँ कि पिछले सात आठ दिनों की बात करें तो श्री गंगानगर जिले का तापमान है वो निरंतर बढ़ता ही जा रहा था, बारिश के कोई भी आसार नजर नहीं आ रहे थे। और आपको बताऊं कि तापमान इस कदर बढ़ गया था कि श्री गंगानगर पूरे इंडिया में सबसे टॉप पर आ गया था तापमान के मामले में और पूरी दुनिया में तीसरा सबसे गर्म शहर बन गया था दोस्तों। परंतु एक जून को जब बाबा जी ने शरीर छोड़ा तब फिर से पूरे श्रीगंगानगर जिले में बारिश बहुत ज़्यादा हुई। और दोस्तों आप लोगों को एक हम हैरानी वाली बात बता देते हैं, गांव के लोगों ने हमें ये बात बताया कि जिस दिन बाबा जी का जन्म हुआ था उस दिन से लेकर आज तक हर साल उस दिन बारिश होती थी। और दोस्तों अब गांव के लोगों को यह भी कहना था कि बाबा जी को बच्चों और बारिश से अधिक प्रेम। और दोस्तों इसे कुदरत का करिश्मा कहे या कुछ और, परंतु जिस दिन बाबा जी ने शरीर छोड़ा यानी कि आज एक जून के दिन आज भी पूरे गंगानगर जिले में बहुत ही ज़्यादा बारिश हुई थी। और पिछले बहुत सारे दिनों से इसके कोई भी आसार नज़र नहीं आ रहे थे। जैसा कि हमने आपको बताया कि तापमान बढ़ता ही जा रहा था और ये चीज़ आप गूगल पर चेक भी कर सकते हैं कि बारिश हुई आज के दिन और ग्यारह बारह फरवरी को भी हर साल बारिश होती आई थी। दरअसल जो लोग बाबा पर श्रद्धा रखते हैं उनका तो ये मानना है बाबा का चमत्कार है, परंतु जो लोगों को बाबा पर श्रद्धा नहीं है वो लोग कहते हैं कि ये एक बस कोइंसिडेंस है। अब इसे कोइंसिडेंस कहीं या कोई चमत्कार करे, परंतु इस बात को नकारा नहीं जा सकता कि जिस दिन से बाबा का जन्म हुआ तो उस दिन से लेकर आज तक उसी जन्मदिन वाले दिन बारिश हो रही है और जिस दिन बाबा ने शरीर छोड़ा उस दिन भी बारिश हुई। दरअसल दोस्तों पिछली वीडियो में बहुत सारे कमेंट्स ऐसे भी आ रहे थे कि कुछ लोग हमें कह रहे थे कि आप कोई बाबा की वीडियो क्लिप हमें दिखाइए या कोई बाबा की फ़ोटो वगैरह हमारे साथ शेयर करें, आप शेयर क्यों नहीं कर रहे। दरअसल दोस्तों जब इसके बारे में हमने गांव वालों से बात करी कि हमें कोई वीडियो इस प्रकार की चीज़ बाबा की दे दीजिए हम लोगों को दिखा सकें, तो गांव वालों ने बताया कि कुछ लोकल न्यूज़पेपर्स के पत्रकार भी बाबा के पास आए थे। उन्होंने बाबा से कहा था कि आप हमें कोई भविष्यवाणी बताइए, आपके आने वाले समय के बारे में, आप हमारे हम आपकी फ़ोटो खींचकर अखबार में डालेंगे आपकी भविष्यवाणी के साथ, जब वो सच हो जाएगी तो आप पूरे जिले में प्रसिद्ध हो जाएंगे, लोग आपको जानेंगे, आपके पास बहुत सारे लोग आने लग जाएंगे, आपके भक्त बढ़ जाएंगे। वो सभी पत्रकारों ने कटाक्ष करते हुए बाबा जी को ये सब बातें कही। तो बाबा जी ने उन्हें बहुत ही सरल स्वभाव से जवाब दिया कि बेटा अगर भीड़ इकट्ठी करनी हो यहाँ पर तो हम रिद्धि सिद्धि के द्वारा ऐसी ऐसी काम करके दिखाएं कि जो आज के लोग ने नहीं देखा होगा उनकी नज़र में चमत्कार है, जैसे पानी पर चलना, हवा में समाधि लगाना आदि चीज़ें जो आज के लोगों ने नहीं देखी उनको लगे चमत्कार है, जितनी मर्जी भीड़ इकट्ठी कर लें ऐसा करके। परंतु एक जो फ़कीर होता है वो ये सब चीज़ें दिखावे से दूर रहता है, क्योंकि ये सब रिद्धि सिद्धि करके अपने मन को साध कर कोई भी ये सब चीज़ें कर सकता है, ये भी एक तरह का विज्ञान है। परंतु आज के लोग इस चीज़ को नहीं जानते तो वो इसे चमत्कार मानेंगे और जितनी मर्जी भीड़ यहाँ पर इकट्ठी कर लो। परंतु इन सभी चीज़ों का मालिक के दर पर कोई मूल्य नहीं होता, उसके दर पर मूल्य होता है उसकी प्रेम और भक्ति और वैराग्य के साथ करेंगे, ईश्वर का जो नाम लेते हैं उसी का वहाँ पर मूल्य होता है, उसी वही चीज़ वहाँ पर काम करती है। ये सब यहाँ पर दिखावा चमत्कार दिखाने ये सब चीज़ें वहाँ पर आगे काम नहीं करती। बाबा जी ने आगे कहा कि बेटा सब भगवान की औलाद है और अगर कोई हमारे पास कोई दुख तकलीफ लेकर आता है तो हमसे देखा नहीं जाता वो दुख तकलीफ, क्योंकि हम तो एक फ़कीर हैं, इसलिए हम उनकी मदद कर देते हैं, कोई सोल्यूशन बता देते हैं और जो हम उनकी मदद करते हैं वो भी हमारी भक्ति में से कटता है। और हमें कोई शौक नहीं है भविष्यवाणियाँ बताने का या कोई वाह वाह लूटने का या ऐसे कोई फेमस होने का। और दोस्तों उसके बाद बाबा जी ने पत्रकारों को अपनी फोटो लेने से या ये सब चीज़ें बताने से मना कर दिया कि उनके बारे में कोई खबर छापो तो वो पत्रकार तो वहाँ से चले गए। और दोस्तों जब गांव वालों ने हमें ये सब बात बताई तो उन्होंने कहा कि इस कारण कोई वीडियो उनकी किसी के पास ज़्यादा नहीं है और इसलिए हमें कोई वीडियो उनकी वैसी नहीं मिली और हम आप लोगों तक नहीं पहुँचा पाए। परंतु उनके शरीर जब उन्होंने आज छोड़ा तो उसके बाद ऐसी खबरें हमारे पास सामने आ रही कि व्हाट्सएप पर आसपास के गाँवों में उनकी वीडियोज़ फोटोज़ वगैरह वायरल हो रही हैं, जिसमें वो कुछ बातें बता रहे हैं, इस प्रकार की चीज़ें उनकी कुछ वायरल हो रही हैं, परंतु अभी तक हमारे पास वो सब नहीं पहुँचा है। अगर हमारे पास वो वीडियो या फोटो कहीं से पहुँचती है तो हम लोग प्रयत्न करेंगे कि आप लोगों के साथ भी हम शेयर कर सकें, परंतु अभी तक इन कारणों, क्योंकि बाबा जी ने कभी अपनी कोई वीडियो ना बनाने दी किसी को, ना कोई फोटो वगैरह खींचने दी, क्योंकि उनका हमेशा से ये मानना था कि वो कोई फेमस होने यहाँ पर नहीं है, वो अपनी भक्ति करने आए हैं, कोई दुख तकलीफ लेकर आता तो वो उसकी मदद कर देते थे, बस ठीक है। इस कारण कोई उनकी ज़्यादा फोटो वीडियो वगैरह नहीं है, तो यही कारण है कि हम आप लोगों के साथ वो भी शेयर नहीं कर पाए। तो दोस्तों हमने आप लोगों को बताया कि बाबा की जो भविष्यवाणी थी वो सच उनकी आज हो चुकी है, आज उन्होंने अपना शरीर भी त्याग दिया है। और जैसा कि हमने आपको बताया था कि जब से उनका जन्म हुआ तब से लेकर हर साल जैसे ही उनके जन्मदिन पर बारिश होती थी और वैसा ही कुछ कुदरत का करिश्मा आज भी लोगों के सामने नजर आया। जब उन्होंने शरीर छोड़ा तो श्री गंगानगर जो पिछले इतने दिनों से तप रहा था वो आज भी बारिश वहाँ पर हुई। और दोस्तों आपको ये भी बताएं कि उनका जो बाबा का जीवन था, जो उनका जीवन चरित्र था, जिस प्रकार से खुद मेहनत करके खाते थे, उन चीज़ों ने वाकई में बहुत प्रभावित करा। और एक बात और हमें पता चली थी कि जिस दिन जैसे जन्मदिन होता था उनका ग्यारह फरवरी के दिन, वहाँ पर जो गांव में उनका कोई प्रोग्राम होता था तो वहाँ पर जो उनको लोगों को प्रसाद वगैरह बांटा जाता तो वो भी बाबा जी के खुद के पैसे से ही बांटा जाता था, क्योंकि वहाँ पर गाँव वालों ने बताया कोई चढ़ावा नहीं लेते थे कि पैसे चढ़ा दो प्रसाद बनाना है या कुछ करना है। जो बाबा जी खुद कमाते थे लोगों खेतों में काम करके या कुछ भी करके, सिर्फ उसी से वो सब सामान बनाते थे और उसी का वो करते थे। और दोस्तों यही सब बातें थी कि आसपास के लोग भी जितने भी उनको फॉलो करते थे, कोई हज़ारों नहीं थे, कम लोग उनको फॉलो करते क्योंकि कम लोग जानते थे, परंतु जितने भी करते थे वो बहुत ज़्यादा प्रभावित उनसे थे, उनके चरित्र को लेकर लोगों को बहुत सारा कुछ सीखने को मिलता। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में इतना ही, उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। और दोस्तों अगर हमारे पास बाबा जी कोई कोई वीडियो आती है या कोई और ऐसी खबर आती है तो अगर आप लोग कहेंगे तो हम अगली वीडियो आने वाली वीडियोज़ में वो आप लोगों को साझा कर देंगे। और जो कोरोना टिप्स के बारे में बाबा जी का कहा था वो अगर आप लोग अब चाहेंगे तो हम अगली वीडियो में आपको बता देंगे अच्छी सारी जानकारी किसी गाँव वाले से लेकर के क्या कुछ बाबा जी ने एग्जैक्ट कहा था, क्योंकि अभी एग्जैक्ट सारा डाटा हमारे पास पूरे तरीके से नहीं पहुंचा। जब वो पहुंचेगा अगर आप लोग चाहेंगे तो वो भी हम आप लोगों से शेयर कर देंगे। सो दोस्तों आज की इस वीडियो में इतना ही, उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, comment करके बताइए और किस चीज़ के बारे में आप लोग जानना चाहते हैं। सभी सोशल मीडिया हैंडल के नीचे डिस्क्रिप्शन में दिए, मेरे इंस्टाग्राम आ रहा है, कोई भी प्रश्न कोई भी क्वेश्चन हो यहाँ पर आकर आप लोग पूछ सकते हैं। दोस्तों आज के इस वीडियो में इतना ही, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए रब राखा।